नमस्कार साथियों, railway ki pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों, रेलवे भर्ती परीक्षा 2024 के लिए कल एक ऑफिशियल नोटिस आया था मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से, और मैंने बताया भी था आपको कि यहाँ पर नोडल आरआरबी उन्होंने बना दिए हैं। नोडल आरआरबी क्या करेगा, जो भी यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी होगी उसको चयन करेगा और उसकी जो भी एक्टिविटीज़ होगी उन सबको देखेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तो एक पेपर में भी इसको यहाँ पर इन्होंने प्रिंट किया है, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा ये सवाल है कि लेवल वन यानी जिसे आप पहले ग्रुप डी बोलते थे, उसमें एक बड़ी भर्ती आने की उम्मीद है। लगातार आप सब यही इंतज़ार कर रहे हैं कि देखिए एएलपी के अंदर कम वैकेंसी आई, टेक्नीशियन के अंदर कम वैकेंसी आई, तो क्या ग्रुप डी के अंदर बड़ी संख्या में वैकेंसी आने की उम्मीद है क्या? रेलवे के अंदर एक आरटीआई से पता लगा था कि रेलवे के अंदर 2.36 लाख पद खाली हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो में यही हम डिस्कस करने आना है, चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों आप भी रेलवे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो रेलवे एग्जाम में प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर होते हैं बहुत मात्रा में रिपीट होते हैं और उन्हीं से जो क्वेश्चन होते हैं मॉडिफाई बन के आते हैं। तो अगर आप भी आरआरबी NTPC एग्जाम के लिए कोई बुक ढूंढ रहे हो तो ये दो ये बुक जो है इसमें टोटल आपके जो 129 सेट हुए थे 2021 में जो NTPC की एग्ज़ाम कंडक्ट की गई थी उसमें, तो दोस्तों उसका ये पार्ट वन है। इसमें दोस्तों सभी जो पेपर हैं वो आपको सॉल्यूशन के साथ मिल जाएंगे। इसके अलावा इसका पार्ट दूसरा भी आता है जिसमें आपको 61 से लेकर 129 सेट तक मिल जाएंगे। और मेंस जो पेपर होता है NTPC का CBT 2, उसके लिए दोस्तों आप ये वाली बुक आप ले सकते हैं। सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे। आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों जगह से मंगवा सकते हैं। ऑनलाइन मंगवाने का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। पर दोस्तों आप देखेंगे तो एक आरटीआई लगाई थी एक स्टूडेंट ने, और जिसको मैंने आपको दिखाया था कि एक एक मार्च 2024 तक जो प्रोविजनली रेलवे में जो सीटें वैकेंट हैं वो दो लाख छत्तीस हज़ार और नौ सौ दो है। अब यहाँ पर ये जो सीटें वैकेंट हैं ये अलग-अलग कोटा के माध्यम से भरी जाती हैं। ओपन कोटा से भरी जाती हैं, फिर आपके प्रमोशनल कोटा होता है, जीडीसी कोटा होता है, अलग-अलग कोटा से यहाँ पर वैकेंसी फिलअप होती हैं। अब अगर हम दो लाख छत्तीस हज़ार की ओपन भी अगर देखें फिफ्टी परसेंट के हिसाब से तो तकरीबन तकरीबन एक लाख पंद्रह हज़ार वैकेंसी यहाँ पर होनी चाहिए, एक लाख पंद्रह हज़ार, एक लाख बीस हज़ार। अब उनमें से हम देखें तो अभी देखिए एएलपी में पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पद रेलवे ने यहाँ पर निकाल दिए हैं। टेक्नीशियन में तकरीबन नौ हज़ार प्लस वैकेंसी है, तो ये मान सकते हैं लगभग पंद्रह हज़ार वैकेंसी यहाँ पर जो है फिल हो गई है। अब ऐसे में अगर देखा जाए तो रेलवे में फिर जो बड़ी संख्या में जो वैकेंसी आनी चाहिए वो दोस्तों लेवल वन या फिर NTPC आनी चाहिए, क्योंकि अगर आप मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरी देखेंगे उसमें बड़ी मात्रा में कोई वैकेंसी नहीं आती है। इसके अलावा हम पैरामेडिकल डिपार्टमेंट की देखें, पैरामेडिकल में कोई बड़ी मात्रा में वैकेंसी नहीं आती है। जेई की देखें, जेई की ठीक ठाक वैकेंसी आती है, लेकिन ये बड़े लेवल पर नहीं आती है। तो बड़े लेवल लेवल पर दो ही वैकेंसी बची है, जिसमें आपके एक है लेवल वन, ठीक है, जिसे आप ग्रुप डी बोलते हो, और दूसरा है NTPC। NTPC में चूंकि अलग-अलग लेवल की वैकेंसी होती है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर बड़ी मात्रा में वैकेंसी आती है। और लेवल वन, लेवल वन में तो आप देखिए लेवल वन में ज़्यादा वैकेंसी क्यों आ सकती है, तो इसका एक बहुत बड़ा कारण ये है। पहली बात तो ये कि लंबे समय से लेवल वन की भर्ती नहीं आई है, यानी कि 2019 में लास्ट टाइम वैकेंसी आई थी, उस वैकेंसी को पाँच साल तकरीबन हो चुके हैं, यानी कि पाँच साल पहले आपकी लेवल वन की वैकेंसी आई थी। तो आप सोच सकते हैं कि लेवल वन की कितनी सीटें वैकेंट हो गई होंगी पाँच साल के अंदर। दूसरा यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, एक और रीज़न होता है कि लेवल वन रेलवे में सबसे छोटे लेवल की पोस्ट होती है लेवल वन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि नॉर्मली जो कर्म कर्मचारी होते हैं वो तीन चार साल में प्रमोट प्रमोट हो जाते हैं और वो लेवल टू या लेवल थ्री में चले जाते हैं, या अगर डिपार्टमेंट एग्जाम देते हैं तो और ऊँचे पदों पर चले जाते हैं। तो ऐसे में जो लेवल वन की जो सीटें हैं वो लगातार यहाँ पर वैकेंट होती हैं सबसे ज़्यादा। इसलिए यहाँ पर उम्मीद ये है कि आपकी बार जो है लेवल वन में बड़ी मात्रा में सीटें यहाँ पर आनी चाहिए। देखिए प्रिडिक्शन तो हम नहीं कर सकते कितनी आ सकती है, लेकिन हाँ एक अच्छी मात्रा में जो है आपको अभी तक जो नहीं देखी है, चाहे आपने एएलपी देखा, टेक्नीशियन नहीं देखा, टेक्नीशियन की आपने देखी, उससे भी ज़्यादा वैकेंसी आने की उम्मीद है। एएलपी टेक्नीशियन से जितनी वैकेंसी है उससे दोनों को मिलाकर इतनी वैकेंसी Group D के अंदर आ जानी चाहिए। बाकी अगर हम और भी चीज़ देखें, जैसे नोडल आरआरबी का ये चीज़ देखें तो नोडल आरआरबी में दोस्तों आपका टाइम जो है, इन्होंने टाइम लाइन भी यहाँ पर जारी करी है। देखिए अलग अलग वैकेंसी के लिए कि यहाँ पर इन्होंने जैसे NTPC की बात करें तो वैकेंसी जो है तीस छः दो हज़ार पच्चीस तक की काउंट करनी है। लेकिन हम लेवल वन की बात करें तो लेवल वन में दोस्तों इन्होंने तीस नौ दो हज़ार पच्चीस तक, आप सोचिए कि इन्होंने अगले लगभग डेढ़ साल की वैकेंसी काउंट किया। अगर आज से अगर काउंट करें तो अगली डेढ़ साल की जो वैकेंसी है उनको यहाँ पर काउंट किया जाएगा और उनको भरना होगा। तो इसलिए ये जो टाइम पीरियड है ये काफ़ी है, क्योंकि अगले डेढ़ साल में भी बड़ी मात्रा में सीटें वैकेंट यहाँ पर हो जाएंगी। या फिर जो कैंडिडेट 2023 में अपॉइंटमेंट ले लिए 2019 वाली भर्ती से, तो उनको भी 2025 तक जो है दो से तीन साल हो जाएंगे, तो वो भी प्रमोट हो जाएंगे। तो ऐसे में लेवल वन की पोस्ट और भी वैकेंट हो जाएंगी। इसलिए बड़ी मात्रा में रेलवे लेवल वन यानी कि Group D में पद आने की यहाँ पर संभावनाएं हैं। तो ऐसे में देखिए आप जो है अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए और नोटिफिकेशन जैसे आता है वैसे आप अपनी जो प्रिपरेशन है और बढ़ा दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, बाकी वीडियो को आप पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।